तो फाइनली गाइस, बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay kumar की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan ने पूरी तरह से धमाल मचा दिया है। जैसा कि आप सभी को पता होगा, कल यानी कि 11 अप्रैल को ईद के खास मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के खिलाड़ी और टाइगर श्रॉफ की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan, जो अपने पहले ही दिन बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा चुकी है और फिल्म का आज दूसरा दिन है। और दोस्तों यही फायदा होता है तारीफों का। जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि फिल्म को अगर तारीफें मिलेंगी तो फिल्म का बजट चाहे कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो, ये कोई भी मैटर नहीं करता है। भाई अगर फिल्म बढ़िया है तो ऑडियंस उसको देखने के लिए जाती ही जाती है, क्योंकि हमने कई बार देखा है कि एक छोटे बजट की फिल्म भी बहुत बड़ी यानी कि 200-250 करोड़ रुपए की कमाई कर जाती है और वहीं एक 250, 300, 400 करोड़ रुपए के बजट में बनने वाली फिल्म 50-60 करोड़ रुपए पर ढेर हो जाती है। लेकिन दोस्तों ये वाकई Bade Miyan Chote Miyan ने बॉक्स ऑफिस पर दिखा दिया है कि ये लंबी रेस का घोड़ा है, फिल्म सभी को पसंद आ रही है और दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर चलने वाली है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा, आज कोई हॉलिडे नहीं है, आज पूरी तरह से वर्किंग डे है, लेकिन बावजूद इसके आज भी ये फिल्म अपने दूसरे दिन पूरी तरह से हाउसफुल नजर आ रही है एक अच्छी ऑक्यूपेंसी के साथ। तो दोस्तों फिल्म का आज दूसरा दिन है, तो फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Bade Miyan Chote Miyan कल थर्सडे को अपने ओपनिंग डे पर कितनी कमाई करने में कामयाब रही इंडिया से, फिल्म का ओवरसीज कितना कलेक्शन रहा और कुल मिला के फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड ओपनिंग रही वो कितनी रही। और वही दूसरी तरफ बात करेंगे आज अपने दूसरे दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का जो दो दिनों का total world wide box office collection है वो कितना हो जाएगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay kumar और टाइगर श्रॉफ को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म Bade Miyan Chote Miyan की, तो फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है। कल जब सिनेमाघरों में ये फिल्म रिलीज हुई थी तो फिल्म को बहुत ज्यादा तारीफें मिली थी, लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि वाकई एक शानदार फिल्म है, एक्शन से लबरेज फिल्म है। Akshay kumar, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन, हर किसी की परफॉर्मेंस में दम है और वाकई ये फिल्म मायने रखती है कि भाई हाँ, इस फिल्म को सभी को देखना चाहिए, क्योंकि Akshay kumar के करियर की अब तक की सबसे शानदार फिल्म मैं कहूंगा। क्योंकि देखो अभी तक जितनी भी पिछली एक्शन फिल्में आपने देखी उनमें वही घिसी पिटी कहानी होती है, जो, जो सेम सेम कहानी होती है बाकी फिल्मों में, लेकिन Bade Miyan Chote Miyan की जो कहानी है वो बाकी फिल्मों से अलग है। और वहीं Akshay kumar, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन और बाकी जितने भी कैरेक्टर्स इस फिल्म में जिन्होंने अपने आप को इस फिल्म में परफॉर्म किया वो वाकई काबिल तारीफ किया। हालांकि कुछ लोगों ने फिल्म की नेगेटिविटी यानी कि कुछ हेटर्स थे जो फिल्म को खराब बता रहे थे, लेकिन दोस्तों आपको किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं है। अगर आपको सिनेमाघरों में फिल्म देखने जाना है तो आप अपनी मर्जी से जाइए, पूरी तरह से पैसा वसूल फिल्म है और ये एक शानदार फिल्म है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो दोस्तों सबसे पहले आज दूसरे दिन फिल्म का क्या हाल है, क्योंकि आज काफी हद तक काफी शोज इंक्रीज हुए हैं। दिल्ली एनसीआर, मुंबई, पुणे, हर जगह पे कल के मुकाबले आज फिल्म के जो शोज है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुए। हालांकि आज वर्किंग डे है, लेकिन फिर भी नज़र डालें कि भाई आज कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि Bade Miyan Chote Miyan, जो कि एक हिंदी लैंग्वेज की एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसको डायरेक्ट किया है अली अब्बास जफर ने, फिल्म को प्रोड्यूस किया है जैकी भगनानी, वाशु भगनानी और दीपशिखा देशमुख ने। और फिल्म में हमें Akshay kumar, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन, मानुषी छिल्लर, सोनाक्षी सिन्हा और रोनित रॉय बॉस अहम किरदारों में नजर आए। और दोस्तों अगर मैं फिल्म के बजट की बात करूं तो लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए बजट बताया जा रहा है फिल्म का। एक बड़े बजट की फिल्म है ये। और फिल्म का जब ट्रेलर हमने देखा तो लगा भी कि हाँ भाई वाकई एक बेहतरीन और एक बड़ी फिल्म है ये। और अब जब फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है तो वाकई देखकर लग रहा है कि फिल्म के ऊपर बड़ा खर्चा और बड़ी मेहनत की गई है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं आज दूसरे दिन की, दूसरे दिन का अपडेट मैं आपको दूंगा फिलहाल एडवांस बुकिंग का कि आज फिल्म ने कितनी एडवांस बुकिंग की और कितने परसेंट की ऑक्यूपेंसी के साथ ये फिल्म आज शुरुआत करेगी। दिल्ली एनसीआर की अगर बात करें तो फिल्म के पास कल देखो 400 शोज थे, लेकिन आज फिल्म के पास 514 शोज हो चुके हैं। और ये अपने आप में एक अच्छी बात है क्योंकि Bade Miyan Chote Miyan के शो जो है वो काफ़ी इंक्रीज हुए हैं। और दोस्तों आज कोई हॉलीडे नहीं है, आज पूरी तरह से वर्किंग डे है। तो मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं आ, फिल्म के जो इतने शोज इंक्रीज हुए हैं और कल सैटरडे और परसों संडे है, तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ा फायदा मिलने वाला है फिल्म को। और दिल्ली एनसीआर में आज भी यानी कि दूसरे दिन भी लगभग छः परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है। और दोस्तों ये एडवांस बुकिंग की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि आज दूसरे दिन की जो एडवांस बुकिंग हुई है, फिल्म के पास पाँच सौ पंद्रह शोज है, जिसमें से 25 शोज ऑलमोस्ट फुल है और 10 फास्ट फिलिंग है। मुंबई के अंदर भी 4 परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास 435 शोज है, जिसमें से 10 हाउसफुल है और 10 फास्ट फिलिंग है। पुणे के अंदर एक परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास एक सौ पैंसठ शोज है। बेंगलुरु के अंदर 5 परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है, 140 शोज है। हैदराबाद में 7 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, 35 शोज है। कोलकाता में भी काफ़ी शोज इंक्रीज हुए, यहाँ पे भी लगभग एक परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी और फिल्म के पास 135 शोज है। अहमदाबाद में भी शोज इंक्रीज हुए हैं और लेकिन यहाँ पे जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी। मॉर्निंग में तो यहाँ पे उतनी ज़्यादा ऑक्यूपेंसी नहीं रहती है अहमदाबाद में, लेकिन आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट में यहाँ की ऑक्यूपेंसी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। और फिल्म के पास अच्छे खासे शोज है अहमदाबाद में, लगभग यहाँ पे 320 शोज है। चेन्नई में 8 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, 35 शोज है। सूरत में 0 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, 220 शोज है। जयपुर के अंदर 2 परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है, 82 शोज है। चंडीगढ़ में 12 परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी और फिल्म के पास 60 शोज है। भोपाल में 8 परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी और 46 शोज है। यानी कि फिल्म की आज भी काफ़ी अच्छी ऑक्यूपेंसी हमें नजर आ रही है। और दोस्तों जिस तरह से आज फिल्म ने एडवांस बुकिंग की है अपने फर्स्ट डे के लिए लगभग दो करोड़ दस लाख रुपए की, तो मुझे लगता है कि आज भी ये फिल्म अच्छा ही करने वाली है। और दोस्तों मैं आपसे दो बार पहले भी कह चुका हूँ, एक बार फिर कह रहा हूँ, इसलिए बार बार मुझे बात को दोहराना पड़ता है ताकि आपको याद रहे। तो आज पूरी तरह से वर्किंग डे है, कोई भी हॉलीडे आज नहीं है, तो इसीलिए फिल्म के कलेक्शन जो आज होगा वो बहुत बेहतरीन होगा। अगर मैं कल फर्स्ट डे की बात करूं, क्योंकि कल थर्सडे को फिल्म ने जो कलेक्शन किया वो काबिल तारीफ किया, हालांकि उम्मीदों के मुताबिक तो नहीं किया क्योंकि बहुत सारे लोगों ने फिल्म की निगेटिविटी करने की कोशिश की, लेकिन बावजूद इसके Bade Miyan Chote Miyan अपने फर्स्ट डे पर इंडिया के अंदर सत्रह करोड़ रुपए नेट कमाने में कामयाब रहे। हालांकि मुझे तो लग रहा था कि बीस करोड़ रुपए से ज्यादा ही ये फिल्म करेगी, लेकिन निगेटिविटी के चलते फिल्म उतना ज्यादा नहीं कर पाई और फिल्म ने अपने पहले दिन सत्रह करोड़ रुपए इंडिया से नेट कमाए। वही फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन रहा वो इक्कीस करोड़ चालीस लाख रुपए का रहा। ओवरसीज से फिल्म ने कमाए अपने पहले दिन छह करोड़ रुपए और कुल मिला के फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई रही पहले दिन की वो सत्ताईस करोड़ चालीस लाख रुपए की रही। जहां दोस्तों अपने पहले दिन film Bade Miyan Chote Miyan world wide gross collection सत्ताईस करोड़ चालीस लाख रुपए करने में कामयाब रही। और मैं कहूंगा ये काबिले तारीफ है क्योंकि आज दूसरे दिन काफी शोज इंक्रीज हुए, हालांकि आज वर्किंग डे है तो कल और परसों फिल्म को पूरा फायदा मिलने वाला है। तो फिल्म की जो दो दिनों, जो फिल्म का आज दूसरे दिन का कलेक्शन रहेगा वो लगभग दस करोड़ रुपए का रहेगा और फिल्म की जो दो दिनों की टोटल कमाई है वो सत्ताईस करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में बयालीस यानी कि बयालीस करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लेगी। और दोस्तों अब कल सैटरडे और परसों संडे पूरी तरह से तय करेंगे कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रहेगी या फिर फ्लॉप। लेकिन दोस्तों फिर भी आपने कौन से शहर कौन से सिटी में फिल्म Bade Miyan Chote Miyan देखी है, कमेंट में जरूर बताइएगा।